Hello friends, welcome back to channel Sandeep Kumar Soni आपका इस इंटरेस्टिंग वीडियो में स्वागत करता हूं। आज मैं बात करने वाला हूं कौन से ऐसे रीजन हैं जिसकी वजह से फार्मा एंटरप्रेन्योरशिप फेल हो जाते हैं, या बहुत सारे लोग फार्मा के अंदर आते हैं, फार्मास्यूटिकल कंपनी ओपन करते हैं, मार्केटिंग कंपनी ओपन करते हैं और यहाँ पे करोड़ों रुपए डुबा के चले जाते हैं, लाखों रुपए फ्रेंड्स डूब जाते हैं। बस उसके बाद मतलब इतना पैसा डालने के बाद भी, इतना उनके पास बजट अच्छा होने के बाद भी वो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के अंदर सक्सेसफुल क्यों नहीं हो पाते, कौन से मेजर मिस्टेक्स हैं जो वो लोग करते हैं जिसकी वजह से ये फेलियर उनको मिलता है। आज मैं उसी के बारे में बात करने वाला हूं। इसमें सबसे पहला, पहला पॉइंट है कि जो लोग भी इस फील्ड के अंदर आते हैं, most of the most of the लोग वो लोग हैं जिनके पास पैसा रहता है, ठीक है, पैसा रहता है तो उनका मानना ये रहता है, मतलब दूर से इंडस्ट्री देखने में ऐसी लगती है कि यहाँ पे हम सस्ते में मेडिसिन बना के लेके आएंगे और इसको महंगे में बेच देंगे, बीच में जो प्रिस्क्राइबर है उसको कुछ, मतलब जो कस्टमर है उसको हम कुछ इन्वेस्टमेंट कर देंगे, कुछ एक्टिविटी कर देंगे, बिजनेस आ जाएगा और बिजनेस आ जाएगा तो मुझे प्रॉफिट मिल जाएगी। और ऐसा ही वो सुनते हैं, ऐसा ही वो समझते हैं, because जब that reason वो ऐसा करने की कोशिश करते हैं। जब वो यहाँ पे आते हैं, बहुत सारे ब्रांड लेके आते हैं, जो बिकने वाले ब्रांड्स होते हैं, जनरल ब्रांड, वो लेके चले आते हैं और उसके बाद ऐसा प्लान के करते हैं कि चलो ऐसा ऐसा करेंगे और हो जाएगा। बट जब यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे इतना हाई मतलब हाई लेवल का कंपटीशन है, इतना हैवी कंपटीशन है एक्चुअली कि यहाँ पैसा खर्च करने के बाद भी, एक्टिविटीज करने के बाद भी बिजनेस नहीं निकल पाता, प्रिस्क्रिप्शन नहीं निकल पाता है। अंडरस्टैंड? तो पहला रीजन यही है कि इस बिजनेस को गलत तरीके से देखना, अंडरस्टैंड, इसको अंडर एस्टिमेट कर जाना कि नहीं यहाँ पे हम इन्वेस्टमेंट करेंगे और बिजनेस आ जाएगा। तो पहला मिस्टेक है जो इस टाइप के लोग सोच के आते हैं जिसकी वजह से सफलता नहीं मिलती। दूसरा है कि बहुत सारे लोग ऐसा लगता है कि थोड़ा नॉलेज रखते हैं तो वो सोचते हैं डायबिटीज बहुत तेजी के साथ इंक्रीज कर रहा है, या कार्डियक जो प्रॉब्लम्स है वो बहुत तेजी के साथ इंडिया में इंक्रीज कर रहे हैं, न्यूरो की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर रही है। तो वो मिस्टेक क्या करते हैं, स्टार्टिंग में आते ही क्रोनिक सेगमेंट के आप मेडिसिन को लॉन्च कर देती हैं। अभी क्रोनिक सेगमेंट का लॉन्च किया आपने और आपका कोई यहाँ पे नॉलेज नहीं है, आपके रिलेशन नहीं है कस्टमर के साथ में, तो वो सुसाइड है अपने आप में। क्रोनिक सेगमेंट में आप किसी भी कस्टमर को, मतलब डॉक्टर को स्पेशली कन्विंस ही नहीं कर पाएंगे कि आपकी न्यू कंपनी के ब्रांड के ऊपर वो स्विच हो जाए, वो अच्छी खासा, मतलब अच्छा खासा बड़ी कंपनी का लिख रहा है उसका छोड़ के आपका लिखना शुरू हुआ। ऐसा कर पाना बहुत ज़्यादा टफ होगा क्योंकि डॉक्टर कभी भी जनरल सेगमेंट में ब्रांड लिख देगा बट क्रोनिक सेगमेंट के अंदर ब्रांड को स्विच नहीं करता, क्योंकि पेशेंट उसके ऊपर डिपेंड होता है। और कई बार ऐसा होता है कि जो मेडिसिन होती है उसके ऊपर mortality rate and morbidity rate जो है डिपेंड करती है। आ, इसको थोड़ा आसान भाषा में कर देता हूँ, मीन्स उसकी मृत्यु जो होती है वो मेडिसिन के ऊपर कई बार डिपेंड करती है। कुछ मेडिसिन ऐसे उनका मृत्यु, मतलब उस मेडिसिन के डेटा ऐसे होते हैं जिसको लेने की वजह से वो उनका जो डेथ रेट होता है वो कम होता है। तो इस तरह से मतलब मेडिसिन की वजह से वो चीज़ें हो सकती हैं, because of that reason वो बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहता है। और पेशेंट कहीं यहाँ से वहाँ गया, मान लीजिए ऑल इंडिया लेवल पर ट्रेवल करता है, तो उसको जो है ये आ, प्रॉब्लम ना हो मेडिसिन लेने में, इसलिए because of that reason वो कभी भी ऐसे कंपनी का ब्रांड नहीं लिखना प्रेफर करता जो बिल्कुल नई आई है, नई इंट्रोड्यूस हुई है मार्केट में, because of that reason यहाँ पे फेलियर मिल जाता है। तो कभी भी क्रोनिक सेगमेंट के अंदर मेडिसिन लॉन्च नहीं करना चाहिए। थर्ड ये है जनरल सेगमेंट, जो लोग लॉन्च करने का आते हैं कंपनी, ये बहुत बिकता है, वो बहुत बिकता है, ये भी लॉन्च कर देते हैं, वो भी लॉन्च, पेंटाप्रोजोल खूब बिकता है, सिक्लोफिनेक बहुत ज़्यादा बिकता है, इसको लॉन्च करते हैं, लिवोसेट्रिजिन खूब बिकता है। तो जो जनरल बिकने वाले प्रोडक्ट है उसको लेके कंपनी को लॉन्च कर देती है और उसके बाद वो इन्वेस्टमेंट एक्टिविटीज करते हैं। उनका थिंक, उनकी थिंकिंग ये रहती है कि चलो मैं ये प्रोडक्ट लॉन्च कर दूंगा, ये सब जगह बिकता है तो कहीं ना कहीं हम एक्टिविटी करके बेच ही लेंगे। लेकिन जब फील्ड में आता है वो कहीं ना कहीं मतलब कहीं भी नहीं बिकता है। रीजन is that कि पीसीडी ऑलरेडी कंपीट करने के लिए वहां पे बैठी हुई, जो लोग पीसीडी कंपनी लेके आए हैं, फ्रेंचाइजी लेके आए हैं, वो भी वही जनरल ले, ब्रांड्स लेके आए हैं और उनके पास कुछ खास खर्चा नहीं होता। बट जब कोई कंपनी स्टार्ट करता है, कंपनी स्टार्ट करने में खर्चा बहुत आता है, अपने स्टाफ का सैलरी, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव की सैलरी, एरिया मैनेजर्स की सैलरी, ऑफिस का खर्चा, मतलब काफ़ी कुछ खर्चे आते हैं। लेकिन एक पीसीडी लेने में बिल्कुल खर्चा नहीं आता। मैं एज ए मेडिकल रैप काम कर रहा हूँ, मैं गया सस्ते रेट पे मेडिसिन ले आया, बेच दिया मैंने, और मैं रेट भी डाउन कर दूंगा क्योंकि मेरे पास कोई ऑफिस तो है नहीं जो मेरा खर्चा आएगा, मैंने किसी इंप्लॉय को रखा तो है नहीं जो मेरा खर्चा आएगा, तो वो रेट ही इतना डाउन कर देते हैं और मार्केट इस तरह से वो गड़बड़ होने लगता है, जिसकी वजह से किसी स्टार्टअप कंपनी के अंदर वो रेट दे पाना, उसके ऊपर कंप्लीट कर पाना बहुत मुश्किल होता है, जिसकी वजह से वो रेवेन्यू बिकता तो है माल, बट प्रॉफिटेबिलिटी ही नहीं आ पाती। उससे ज़्यादा मेडिकल रैप की सैलरी, एरिया मैनेजर की सैलरी एंड एक्टिविटी में जो है फंड चला जाता है। इसके बाद जो चौथे नंबर का मिस्टेक है, जो ब्लंडर्स करते हैं, क्योंकि अगर आपका वन करोड़ रुपीस, टू करोड़ रुपीस यहाँ पे डूब रहा है तो इसका एक बहुत बड़ा रीजन है कि आपने राइट बजटिंग नहीं किया है, या फिर आपने बजटिंग किया ही नहीं है। मार्केट में जो डिमांड आ रहा है उसके अकॉर्डिंग पैसा मार्केट के अंदर पुश करते जा रहे हो और वो यूज होता जा रहा है, आप बाउंड हो देने के लिए, आप इंप्लॉय पे खर्चा कर रहे हो, इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, एक्टिविटी कर रहे हो, बट कितना करना है इसको आपने बजटिंग, बजटिंग में डिफाइन ही नहीं किया है। तो बजटिंग आपने प्रॉपर नहीं किया है, तो प्रॉपर बजटिंग ना करने की वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है कि जनरली लोग पैसा लूज कर जाते हैं। राइट, अगर बजटिंग हुई ना तो कुछ टाइम के बाद आप एनालाइज कर जाएंगे चीज़ें सही हो रही है या नहीं। सेकंड ये कि बजटिंग करने का सबसे बड़ा जो एडवांटेज ये होता है, हमें पता होता है किस पर्पज के लिए कितना पैसा खर्च करना है, वो बिल्कुल डिफाइन होता है। और उसका तीसरा बड़ा एडवांटेज ये होता है, जब मुझे पता है ना कि किस चीज़ के लिए कितना पैसा कहाँ पे खर्च करना है, तो मैं उसी के अकॉर्डिंग पैसे को खर्च करूंगा और वो सारी चीज़ें कर लूंगा। अभी मैंने बजटिंग नहीं किया तो मैं किसी भी काम को करने से पहले सोचूंगा, यार पता नहीं पैसा मतलब कमी पड़ा हुआ है तो नहीं देते, इस बार मेडिकल रैप को ज़्यादा सैलरी चली गई, एक्सपेंस ज़्यादा चला गया, इस बार इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी ज़्यादा हो गई, इस महीने इस महीने नहीं करते हैं। तो इस टाइप की थिंकिंग हमारे माइंड के अंदर बहुत ज़्यादा आती है, राइट। आती क्या है, ऐसा ही होता है प्रैक्टिकली, क्योंकि हमने बजटिंग नहीं किया, कहाँ पे कितना पैसा खर्च करना है, कैसे खर्च करना है, वो डिसाइड ही नहीं करते। वो डिसाइड कहाँ पे होता है, सिर्फ माइंड के अंदर, ब्रेन के अंदर। तो जो बजटिंग है ना वो बिजनेस का बैकबोन है। अगर आपने नहीं किया ना तो आपको वो डुबा दोगे, समझ लीजिए। तो डूबने से बचना है तो बजटिंग करना जरूरी है। अब बजटिंग कैसे की जाती है, आप मेरे साथ एक जूम Consultation कॉल लेके सीख सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर यहाँ पे आ रहा है, इसके ऊपर 599 इस ईयर का चार्ज है, नेक्स्ट ईयर से इंक्रीज हो जाएगा। तो आप इसके ऊपर जूम कॉल मुझसे Consultation बुक करके चीज़ें आप सीख सकते हैं, कैसे चीज़ें की जाती है। मेजर मिस्टेक मैं बता रहा हूँ बजटिंग का होता है। अगर राइट बजटिंग कर लिया तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि आपका पैसा डूबेगा नहीं एटलीस्ट। और उसके बाद होता है आ, जो नेक्स्ट प्रॉब्लम है वो है कि आ, जो लोग मतलब किसी और बैकग्राउंड से आते हैं, मतलब उनके पास फंड है, चाहे होटल इंडस्ट्री से आए, बैंकिंग इंडस्ट्री से आए, इंजीनियरिंग फील्ड से आए, मतलब ऐसे फील्ड से आते हैं जिनको फार्मा में बिल्कुल आइडिया नहीं होता है, तो वो फील्ड में जाके काम नहीं कर पाते क्योंकि उनका मेन बिजनेस कुछ और होता है। बस यहाँ पे वो एक बिजनेस डेवलप करना चाहते हैं और डेवलप करके यहाँ से थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट लेना चाहते हैं। वो सोचते हैं कि चार पाँच साल के अंदर अगर बिजनेस चल गया तो ठीक है, कोई बात नहीं, मुझे थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट आता रहा, बाद में मैं इसको बड़ा कर ले जाऊंगा। तो लेकिन मेन जो बिजनेस होता है वो दूसरा होता है। तो अब होता क्या है यहाँ पे, जब आप किसी और बिजनेस में हैं और यहाँ पे सोचते हैं मैं साइड बाय साइड बिजनेस को डेवलप कर लूँ, तो आप इस बिजनेस को नहीं डेवलप कर पाएंगे। इवन that अगर आप इस बिजनेस के अंदर है, लाइक होलसेलर है, स्टॉकिस्ट है, सीएफए हैं और आपके पास पैसा है, आप ये सोच रहे हैं कि नहीं मैं कंपनी लॉन्च करके मैं सक्सेसफुल कर लूंगा, तो भी नहीं कर पाएंगे। Because field work ना अलग सिस्टम है, और बाकी बैठ के बिजनेस करने का जो मॉडल है वो बिल्कुल अलग अलग है। ऐसा क्यों प्रॉब्लम आता है? ऐसा इसलिए प्रॉब्लम आता है क्योंकि फील्ड के अंदर ना फील्ड फोर्स को कंट्रोल करना होता है, वही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव, एरिया मैनेजर आपको हर महीने आप सैलरी देके पूरा बजट ही खत्म कर देंगे, पता सेल कुछ भी नहीं आया, क्योंकि फील्ड फोर्स को अगर हैंडल करना ही नहीं आया आपको और आप किसी और जॉब में हैं या होलसेलर हैं, तो आप फील्ड फोर्स को हैंडल नहीं कर पाएंगे, because आपने फील्ड कभी फील्ड में काम नहीं किया है। जब उनको हैंडल नहीं कर पाएंगे तो वो जैसा बताएंगे वैसा ही आपको बाउंड है आप करने के लिए, वैसा ही आपको करना पड़ेगा। और जब वैसा ही आप करेंगे तो बिजनेस फिर नहीं आना, क्योंकि कंपनी के अंदर आप सिस्टम को नहीं ऐड कर पाएंगे, कंपनी के अंदर जो काम होने चाहिए वो काम नहीं हो पाएगा, आप अपनी फील्ड फोर्स को टास्क ही नहीं दे पाएंगे। जब कभी आप, आप उनसे बात करेंगे, आप सिर्फ किस किस पॉइंट पे बात करेंगे, सेल नहीं आ रहा, सेल नहीं आ रहा। एक्चुअली सेल कहने से सेल कभी नहीं आएगा, सेल करने के अपने अलग टैक्टिक्स हैं, प्रोडक्ट प्लानिंग, उनकी मार्केटिंग स्ट्रेटजी, इन सब चीज़ों को डिजाइन करना पड़ता है। तो मेजर जो सेल आता है वो प्रोडक्ट एंड मार्केटिंग स्ट्रेटजी के ऊपर आता है। अब ये दो चीज़ें आप डिजाइन नहीं कर पाओगे, इसके लिए डिपेंड किसके ऊपर है, वो मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव और एरिया मैनेजर के ऊपर। और वो इतना इनफ अभी उनके पास नॉलेज नहीं होता कि वो इन सब चीज़ों को डिजाइन कर सके। वो मार्केट के नीड के अकॉर्डिंग चीज़ें आपको सजेस्ट करते रहेंगे, अलग अलग चीज़ें सजेस्ट करते रहेंगे, ये कर दीजिए, ऐसा कर दीजिए, वैसा कर दीजिए, और आप उसको करते चले जाते हैं according to the market need. But उसकी वजह से एक्चुअली सेल नहीं आती, सेल कॉपी पेस्ट करने से नहीं आती। अंडरस्टैंड, मैनकाइंड ऐसा कर रही है तो मैनकाइंड ने ऐसा किया, मैं भी करूँ, एबट कंपनी ऐसा कर रही है, मैं भी कर दूंगा, ल्यूपिन ने ऐसा ऐसा किया, मैं भी ऐसा कर दूंगा। नहीं, उनकी अपनी स्ट्रेटजी है, क्योंकि उनका ना अपना वर्किंग, अपना लाइनअप ही अलग है।
अंडरस्टैंड। और उनका जो थिंक टैंक है ना, जो बैठा हुआ है इस चीज़ों को जो डिजाइन कर रहा है, उस किस प्रोसेस पे क्या सोच कर रहा है, उसका पर्पज क्या है, आप उसको मार्केट में सिर्फ देख के नहीं चीज़ों को समझ पाएंगे जब तक आपको मार्केटिंग का काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस ना हो, राइट। तो ये बेसिक मैंने पांच चीज़ें यहाँ पे शेयर की जो मेजर मिस्टेक्स करते हैं, जो जितने लोग आते हैं फार्मा के अंदर जो फेलियर होते हैं उन वो ये पांच, अगर आप, आप लोगों में कोई वीडियो देख रहा है जिन्होंने फेल हुए हैं इस फील्ड के अंदर, आप अगर केयरफुली ऑब्जर्व करेंगे ना, इस पांचों मिस्टेक में आपने दो तीन मिस्टेक जरूर किए होंगे। हंड्रेड परसेंट आप बजटिंग नहीं किए होंगे, बजटिंग किए होंगे तो रॉन्ग, रॉन्ग बजटिंग किए होंगे, आपने फील्ड फोर्स से बिजनेस ही नहीं निकलवा पाए होंगे, प्रोडक्ट प्लानिंग ही नहीं कर पाए होंगे, राइट। हम यूएसपी वाले प्रोडक्ट ही नहीं लेके आ पाते, या कई बार हम स्पेशलिटी के बजाय बिल्कुल जनरल प्रोडक्ट लेके चले जाते थे। तो ये सारी मेजर मिस्टेक्स थी जिसकी वजह से फेलियर होता है। फिर यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि अब इससे बाहर कहीं कैसे आया जाए, क्या काम कर सकते हैं। इसके लिए रिलेटेड मैंने काफ़ी वीडियोस बनाया है, इस वीडियो में मैं उसके बारे में बात नहीं करूंगा वरना वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। बट यस, उन वीडियोस को मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में जरूर मैं डाल दूंगा, जिसके थ्रू आप जाके इन चीज़ों को समझ सकते हैं, कैसे बजटिंग की जाती है, कैसे प्लानिंग की जाती है, कैसे प्रोडक्ट लॉन्च करना चाहिए, या फिर मेरे साथ एक जूम Consultation कॉल, आ, बुक करके आप मेरे साथ बात कर सकते हैं। तो मैं आपको चीज़ें उसमें बता दूंगा कैसे कैसे चीज़ें की जाती हैं, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ्रेंड हेल्प मिलेगा जब आप फार्मास्यूटिकल कंपनी लॉन्च करने जा रहे होंगे, राइट। चलिए बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में नेक्स्ट टाइम। बाय।